हेलो फ्रेंड्स दिस दीप माला चौधरी वेल्कम बैक तो मैं चैनल शेफ दीप माला की चन्द रेसिपी पे जाने से पहले जो भी चैनल पे न्यू है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे नोटिफिकेशन बेल के साथ यह हमने तीन मीडियमा करके आलो लिये हैं आप चाहे तो इना उबाल कर ले सकते हैं चाहे तो बेक करके ले सकते हैं मैंने बेक करके लिया है क्योंकि उबाले हुए आलो में थोड़ा मोईस्चर जादा हो जाता है अब हम इसमें डालेंगे तीन चमच कॉन फ्लार की और तीन अगर आपको जर्वत के हिसाब से और लगे तो आप एक दो चमच और एड़ कर सकते हैं अभी मैं तीन तीन चमच यूज कर रही हूँ अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक एड कर देंगे मैं आधा चमच से थोड़ा सा जादा ले रही हूँ यह मैंने ड्राय लीव्स रख्य हुई थी पुदेने के मेरे पास फ्रेश पुदीना नहीं था नहीं तो काट के भी पुदीना डाल सकते हैं यह मैं ड्राय लीव्स डा अगर आप लैसून खाना पसंद करते हैं तो लैसून जरूर एट कीजिए इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है यह मैंने ताजा कलिया ली थी लैसून की चार-पांच और उन्हें अच्छे से क्रश करके ले लिया है चलिए इससे अच्छे से नहीं हो पा रहा है तो अब हम हातों से अच्छे से डौ बना लेते हैं यह दो तैयार हो चुका है अगर आपको बहुत ज्यादा सॉफ्ट लगे तो आप एक चमच मैदा और एक चमच कॉन फ्लॉर और भी आड़ कर सकते हैं अगर बहुत ज्यादा चिपकरा हो तो आप थोड़ा-थोड़ा मैदा या कॉन फ्लार लगा सकते हैं उपर से अब हम डोग की छोटी-छोटी लोईयां बना लेंगे और उसे प्लेइन सर्फेस पे थूड़ा-लंबा-लंबा कुरकुरे का शेप दे देंगे लंबी-लंबी स्टिक जैसा बना लेंगे सबी को ऐसे ही तयार करना है और ये देखिए मैंने सारी तयार कर ली है चलिए अब इन्हें फ्राइ करते हैं फ्राइ करने के लिए मैंने रिफाइन ओयल का यूज किया है बहुत जादा गरम नहीं करना है तेल को इतना गरम होना चाहिए कि जब हम इसे डालते है तेल में त अलके अलके वुलबले आए उसके बाद धीरे धीरे यह उपर आए और जब तक यह खुद से उपर ना आए तब तक हम इसे टच नहीं करना है धीरे धीरे उपर आने देना है उसके बाद हलके हाथ से हम इने पलटते जाएंगे ये देखिए दीरे-दीरे सारे उपर आ गए हैं अब हमेने उलटते पलटते वे सेख लेंगे गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखना है कहीं पर भी आपको तेज नहीं करना है अगर तेज करेंगे तो ये क्रिस्पी नहीं बन पाएंगे अब आपको जादा क्रिस्पी चाहिए तो आप थोड़ी देर और फ्राइ कर सकते हैं मुझे खलका सांदर से सॉफ्ट चाहिए तो मैं इने बाहर निकाल लेती हूँ और ये देखिए कितने अच्छे बन कर तैयार हुए है चलिए थोड़ा सा ओर टेस्टी बनाने के लिए थोड़ा सा डालते हैं इसमें ओरिगेनो थोड़ा सा डालेंगे हम चीली फ्लेस आप चाहे तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं तो फ्रेंट्स लीजे तैयार है हमारे मकैन माले कुरकुरे ये खाने में बहुत ही टेस्टी है आप एक बर बच्चों को जरूर बना के दीजिए फ्रेंट्स तैसी पी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल पे जो कोई भी नए है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा तैंक यू